नमस्कार विदर्प की बात विकेबी न्यूज में आपका स्वागत है और आज की खबरों के सफर पर चलने से पहले देखते हैं आज की हेडलाइन्स मुंबई में हलचल मचा कर आगे बढ़ गया विनाशकारी ताउते तुफान गेटवे ओफ इडिया तक पहुची समुद्र की लहरे तेज हवाओं के साथ मुंबई में हुई बारी बारिश जन्मदिन मनाने के लिए तालाब किनारे पहुचे नागपूर के एक परिवार की खुश्या गम में हुई तब्दिल पिता और मासुम पुत्र की तालाब में डूबने से हुई मृत्यू और प्रतिपक्ष नेता देविंद्र फटनवीस के अकोला के दौरे पर प्रकाश आम्बेट करने का साथ तंज महाराष्टा भर भटकने की बज़य उन्हें नागपूर में ही बैठे रहने की दी सला और अब कबरे विस्तार से चक्रावाती तुफान ताउते 165 किलोमिटर प्रतिघंटा की गती से गुजरात की और बढ़ चुका है तुफान के कारण मुंबई के समुद्री किनारों पर लहरे तेज गती से टकरा रही है लेकिन मौसम विभाग ने कहा है कि इस तुफान से म मुंबई पर मंडरा रहा खत्रा टल गया है अब यह तुफान शाम तक गुजरात के पोरबंदर तट से टकराएगा तुफान के कारण केरल महराश्च और गोवा में भारी बारिश हो रही है फिर भी मुंबई में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है अरब सागर से उठा चकरवाती तुफान ताउते गुजरात के पोरबंदर तट से शाम तक टकराने की पुरी संभावना बनी हुई है यह तुफान रात के दस बज़े तक गुजरात के पोरबंदर तट से टकराने की उम्मिद है इसके बाद यह तुफान पोरबंदर और भावनगर से होते हु तुफान का असर कल रात से ही मुंबई में दिखना शुरू हो चुका था मुंबई में तड़के सुभा से हवाओं के साथ तेज बारिश हुई मुंबई के गेटवी ओफ इंडिया के आसपास उट्ती समुद्री लहरे तुफान की भिशंटा का एहसास करा रही थी महाराष्ट के रतनागिरी वह मानवी के बिच ताउते के कारण तेज हवाओं के कारण कई स्थानों पर पेड़ गिरे और तेज बारिश हुई है ताउते तुफान से मुंबई के समुद्री तटो पर मंट्रा रहे खत्रे के मद्दे नजर मुंबई में रेट अलर्ट जारी कर दिया गया था महापालिका ने इसकी स्थिती पर नियंतरन रखने के लिए डिजास्टर कंट्रोल रूम बनाया है मुंबई की महापोर किशोरी पेडनेकर ने BMC के डिजास्टर कंट्रोल रूम जाकर तयारियों का जायजा भी लिया ताउते तुफान का खत्रा टालने के लिए मुंबई के सिद्धी विनायक मंदिर में विशश प्राथना की गई वेद पाठी ब्रामणों ने वेद की रीचाओं के साथ श्री गनेश की आराधना की इस आराधना का यही मक्सद था कि मुंबई पर मंद्राते खत्रे से भगवान श्री गनेश हम सब की रक्षा करें यशुधरा नगर थाना अंतरगर टीपु सुल्तान चौक निवासी एक पुत्र का जनम दिन मनाने के लिए शहर से दूर हिगना तहसिल के मोहगाव जिल्पी के तलाब के किनारे पहुचा लेकिन इस अभागे परिवार को क्या पता था कि यह जनम दिन परिवार के दो सदस्वे का मुर्द्य दिवस बन जाएगा सोमवार के दोपर को साड़े ग्यारा बज़े के आसपास टीपू सुल्तान चौक निवासी अब्दुल असिफ अब्दुल गनी पतनी वो पुत्रों के साथ दू पहिया पर सवार होकर जनम दिन मनाने के लिए हिंगना तहसिल में मोहगाव जिल्पी तलाब किनारे पहुच लेकिन तलाब में मोजुद दलदल में फस जाने के कारण वे तलाब के गहरे पानी में टूपते चले गए यह दुरुष्य देख उनकी पतनी उन्हें बचाने तलाब में उत्री लेकिन उनका पैर भी कीचड में फस चुका था तलाब किनारे मोजुद कुछ लोग उन्हें मुसीबत में देख दोडे महिला को तो ग्रामिनों ने बचा लिया लेकिन पीता पुत्रों को वे नहीं बचा सके आखिर कर गोता खोरों की मदद से उनके शव बाहर निकाले गए महाराश्चों को इस कोरोना काल में जिस सामगरी की जरूरत थी मैंने केंद्र सरकार से मांगी और वह मिली प्रधान मंत्रिय ने महाराश्चों को सरवाधिक रेमडे सिवर दिये सरवाधिक ऑक्सिजन दी सरवाधिक पेंटिलेटर दिये लेकिन कुछ लोगों को केवल हाई तौबा मचाने की आदत होती है मैं ऐसे लोगों को उत्तर नहीं देता ऐसा पलटवर किसी का नाम न लेते हुए प्रतिपक्षनेता देविंद्र पडणाईविस ने अकोला में सत्ता धारियों पर किया वे यहां शोभा देवी गोयंग का कोविट केर सेंटर का मुआयना करने के बाद मीडिया से चर्चा कर रहे थे वक्त तो चला है एक ब्रेक का मिलते हैं एक चोटे से ब्रेक के बाद कहते हैं जब प्रोफेशनल लाइफ रंग लाती है तो परस्नल लाइफ थोड़ी फीकी पड़ जाती है गलत बस बैलन्स ज़रूरी है जैसे एक्स्टालाल और एक्स्ट्रा तेज एक ही चिली पाउडर में हो सकते हैं नाच्रल रेड और तीखेपन का perfect balance है सुरुची तेजालाल चिली पाउडर खाने में हुरुची तो घर लाईए सुरुची ब्रेक के बाद आपका स्वागत है प्रकाश आमिटकर ने देवेंद्र फड्नविस के महाराष्टर में हो रहे दौरे पर चुटकी लेते हुए कहा कि वे राज्यवर में भटकंती करने के बजाए नागपूर में ही बैठे और दो-चार कोविट सेंटर शुरू कर नागरिकों को सुविधा उपलप्त कराए विधायक राजू पारवे ने भीसी नाका में कोरोना टेस्टिंग वर रेलवे स्टेशन जोपड़ पट्टी के लोगों को कोरोना वैक्सिनेशन के लिए प्रोथ साहित किया बीसी नाका चोग पर एक शिविर लगा कर लोगों की टेस्टिंग कराई गई इसी प्रकार रेलवे स्टेशन उम्रेड में वैक्सिनेशन कैम्प आयोजित किया सवयम पारवे ने रेलवे स्टेशन जोपड़ पट्टी में रहने वाले लोगों को टीका करण के लिए प्रोथ साहित किया टीका करण के संबन में व्यापत भ्रांती अभी उन्होंने दूर की लज केतना ही का? तू लज गेउन टैट ना आज चल दे? तामूंजा तामूंजा जा इंजसिं जाले आगर करते जोंगा राज्यसरकार कोविट सेंटर स्तापित करने के संकलपना बंद करते वे प्रतिक अस्पताल को कोविट के मरीजों की जांज करने की अनुमती दे साथ ही जो अस्पताल ऐसा नहीं करेंगे उनका लाइसंस रद कर दिना चाहिए ऐसी सला वंजित भुजन आगाडी के प्रमुख प्रकाश आम्बेट करने राज्यसरकार को दी है अगोला जिले के अकोट शहर में आध दिनो से बैंक कामकाज बंद होने के बाद सोमवार को जैसे ही दी अकोला जिला सहकारी बैंक खुली वहाँ कोरोना काल में भी जम कर जन सागर उमड पड़ा इस दोरान सोशल डिस्टेंसिंग की धजिया भी उड़ती नजर आई सुबा के समय पीएम किसान सम्मान योजना की राशी निकाल ने तथा फसल कर्च के लिए बड़ी संख्या में किसानों की भीड बैंक पे तूट पड़ी यह माजरा पुलिस भी मुकदर्शक बनकर देखती रही हाला कि बैंक ने प्रत्तिक किसान को टोकन देकर बुलवाया था लेकिन टोकन पड़ती की भी धजिया उड़ा कर लोगों ने सारे नियमों को तिलान जली दे दी महाराष्ट विदान सभा के प्रतिपक्ष नेता देविंद्र फटनविस ने कहा कि हमने ऑक्सिजन का नियोजन समझ लिया है अब आगामी समय में म्यूकर माइकोसिस दवा का भी कठोर नियोजन होना आवश्चक है इसके लिए मैंने दवा तयार करने वाली कंपणियों के साथ चर्चा की इस दवा का उत्पादन बढ़ाया जा रहा है साथी प्रतिपंदात्मक उपाई योजना पर हमें अधिक जोर देना होगा नागपुर जिले के कुही थाना अंतरगत पुलिस उपनिरिक्षक भारत रमेश तीटे वह उनके सहायक अमिच शंकर पवार को पांच जार रुपयों की रिश्वत लेते वे अंटी करप्शन ब्यूर ने रंगे हाथ गिरफतार किया है तो खबरों के सफर में आज इतना ही आपसे फिर मुलागात होगी तब तक बने रहें वीकेबी नियूस के साथ नमस्कार